हेलो स्टूडेंट्स, आज का ये वीडियो आपके मेंस एग्ज़ाम और prelims exam के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जो एग्ज़ाम नहीं दे रहे हैं उनके लिए भी जानना बहुत ज़रूरी है कि आखिरकार constitution का article 223 क्या कुछ है। यहाँ पे देखिए, मैंने constitution का जो पेज है वो लगाया हुआ है और यहाँ पे भारत के संविधान की प्रस्तावना यहाँ पे है जो सबको आदि है, जो शुरुआत किससे होती है, हम भारत के लोग, we the people of India. तो हम जानने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार article 223 क्या है और आप ये भी जानेंगे कि आज अचानक से मैं संविधान के article 223 के बारे में बात क्यों कर रहा हूँ। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। उसके पहले एक नोटिफिकेशन मैं आपको दिखा देता हूं जो कि president के नाम से जारी हुआ है और यहाँ पे लिखा हुआ है कि in exercise of the power conferred by article 223 of the Constitution of India, the President is pleased to appoint Shri Justice Gautam Bhaduri, senior most Pune Judge of High Court of Chhattisgarh, to perform the duties of the office of the Chief Justice of the High Court with effect from 11/3/2023, consequent upon the retirement of Shri Justice Arup Kumar Goswami, Chief Justice High Court of India. ये एक नोटिफिकेशन जारी हुई है जिसमें ये कहा गया है कि छत्तीसगढ़ High Court के जो chief justice हैं अरूप कुमार गोस्वामी, वो रिटायर हो गए हैं और उनकी जगह अब फ़िलहाल अगले chief justice के अपॉइंट होने तक जो जस्टिस goutam bhadudi है वो chief justice का काम संभालेंगे। यहाँ पे देखिए article 223 का जिक्र है। अब अगर article 223 के बारे में जानेंगे तो ही आप अच्छी तरह से समझ पाएंगे कि आखिरकार इस नोटिफिकेशन का मतलब क्या है। ठीक है, इसीलिए आज हम यहाँ पे article 223 के बारे में बात कर रहे हैं। मेरा नाम है Manoj Singh, यहाँ पे मेरा परिचय है, आप इसे देख सकते हैं, जान सकते हैं। और इसके पहले हम वीडियो शुरू करें, जिन्होंने भी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है वो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिल सकें और इस तरह के जो नॉलेज हम शेयर करते हैं उससे भी आप अपडेटेड रहें। जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो आइए शुरू करते हैं अपने टॉपिक के बारे में और देखते हैं। ये एक प्रेस न्यूज़ की कटिंग है जिसमें लिखा हुआ है कि president appoints justice Gautam Bhaduri as the acting chief justice of the Chhattisgarh high court. अब आप देखेंगे कि president का जो नोटिफिकेशन था उसमें कहीं भी Acting शब्द का इस्तेमाल नहीं था, प्रभारी शब्द का इस्तेमाल नहीं था। लेकिन यहाँ पे आप देखिए कि जब वही आर्टिकल न्यूज़पेपर के पास गई, उन्होंने जब उसकी न्यूज़ बनाई तो यहाँ पे उन्होंने हेडिंग में ही डाल दिया है acting chief justice of Chhattisgarh high court. और ये acting chief justice का जो प्रावधान है वो संविधान में कहाँ है, वो संविधान के article 223 में दिया हुआ है। इसीलिए आज हम यहाँ पे article 223 की बातचीत कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए छत्तीसगढ़ High Court की फ़ोटो है और ये है जस्टिस goutam bhadudi जिनकी यहाँ पे फ़ोटो लगी हुई है। तो इस तरह से जो नए chief justice अपॉइंट हुए हैं वो रेगुलर ना होके acting chief justice होंगे और इसी बात का जो उल्लेख है वो president के नोटिफिकेशन में किया गया है। यहाँ पे देखिए article 223 का उल्लेख किया गया है। ठीक है, और इसमें बताया गया है कि कौन अगले acting chief justice रहेंगे, उनका नाम भी यहाँ पे दे दिया गया है जस्टिस goutam bhadudi.
किसके रिटायरमेंट के बाद? जस्टिस अरूप कुमार गोस्वामी के रिटायरमेंट के बाद। अब यहाँ पे आपके लिए एक क्वेश्चन बनता है जो कि प्रीलिम्स के हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो ये कि supreme court के जजेस के रिटायरमेंट की एज क्या है और जो बाकी High Court हैं उनके जजेस के रिक्वायरमेंट, जस्टिस के रिक्वायरमेंट, जस्टिस के रिटायरमेंट की उम्र क्या है। आप आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। supreme court के जो जस्टिस हैं उनकी रिटायरमेंट की एज क्या है और जो High Court के जस्टिस हैं उनकी रिटायरमेंट की एज क्या है और इसका प्रावधान कौन से आर्टिकल में दिया हुआ है। ये आपके लिए क्वेश्चन है जो प्रीलिम्स में पूछता है और आगे भी आ सकता है। अब हम बार-बार article 223 की बात कर रहे हैं, तो आइए हम जान लेते हैं कि article 223 in the constitution of India 1949 आखिरकार है क्या। यहाँ पे देखिए उल्लेख दिया हुआ है, appointment of acting chief justice when the office of chief justice of high court is vacant और when any such chief justice is by reason of absence और otherwise unable to perform the duties of his office, the duties of the office shall be performed by the such one of the other judge of the court as the president may appoint for the purpose. ठीक है, यहाँ पे article 223 के बारे में विस्तार से लिखा हुआ है कि किसी acting chief justice का अपॉइंटमेंट होगा जब chief justice High Court का वहाँ पे मौजूद नहीं होगा, उसकी सीट खाली हो गई या किसी अन्य वजह से chief justice उपलब्ध नहीं है, तो प्रधानमंत्री, तो राष्ट्रपति एक नोटिफिकेशन के द्वारा acting chief justice को अपॉइंट कर सकेंगे। ठीक है, तो acting chief justice को अपॉइंट कौन करेगा? president करेंगे। किस आर्टिकल से? article 223 से। तो यही है article 223 और इसके बारे में आपको जानना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ अभी न्यूज़ में बनी हुई है, लगातार इसके बारे में अपडेट्स आ रहे हैं, प्रेस में आर्टिकल्स आ रहे हैं, इसलिए संभावना बनती है कि ये जो पोर्शन है वो आपके मेंस के एग्ज़ाम में आ सकता है, लॉ पोर्शन में, और लॉ पोर्शन में 2 नंबर में ये क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, तो ये है छत्तीसगढ़ का High Court, इसकी फ़ोटो मैंने यहाँ पे डाल दी है ताकि ये चीज़ हमेशा आपके दिमाग में स्ट्राइक करती रहे कि फ़िलहाल आप article 223 किस बारे में बात कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे आपको ये भी जानना जरूरी है कि article 223 सिर्फ छत्तीसगढ़ High Court पे लागू नहीं होता, बल्कि ये देश के सभी हाई कोर्ट्स के लिए लागू होता है और ये 2 नंबर का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ सकता है, इसलिए आपको इसको अच्छी तरीके से तैयार करना है। एक बार फिर से हम ये देख लेते हैं article 223 क्या है। यहाँ पे आप देख लीजिए, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर आप चाहें तो डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा आपके पास constitution की जो भी बुक होगी इसको उसमें भी इसका डिटेल दिया हो गया। तो article 223 को आप अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए, इसे याद कर लीजिए ताकि एग्जाम में क्वेश्चन आए तो आपसे ये क्वेश्चन तत्काल बन जाए। और इसके अलावा प्रीलिम्स में भी ये इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स में भी पूछ देता है कि what is article 223, चार ऑप्शन दे देगा, एक ऑप्शन सही होगा, बाकी ऑप्शन आपको गलत जो है वो देखने होंगे कि कौन सा ऑप्शन इसमें सही है।
तो इस तरह से article 223 के बारे में यहाँ पे डिटेल दिया हुआ है। ये छत्तीसगढ़ High Court जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया। एक बार फिर से यहाँ पे देखिए, आपको ये समझ में आ जाए कि आखिरकार हम क्यों बात कर रहे हैं article 223 की। यहाँ पे छत्तीसगढ़ High Court की फ़ोटो है, जस्टिस की फ़ोटो है और हेडिंग है president appoints justice goutam bhadudi as the acting chief justice of Chhattisgarh high court. बहुत सारी चीज़ें इस यहाँ से आपको मिल जाएगी। Who will appoint the, uh, uh, who will appoint the acting chief justice, वो है president, ठीक है। और अभी छत्तीसगढ़ के चीफ acting chief justice कौन अपॉइंट हुए हैं, तो वो है जस्टिस goutam bhadudi. किस आर्टिकल के तहत अपॉइंट किए गए हैं? article 223 के तहत ये अपॉइंट किए गए हैं, ठीक है। क्यों अपॉइंट किए गए हैं? क्योंकि जस्टिस अरूप कुमार गोस्वामी रिटायर हो गए हैं। तो क्वेश्चन होता है कि रिटायरमेंट की एज क्या है supreme court की और रिटायरमेंट की एज क्या है High Court की। तो इन सारी चीज़ों को आपको देखना है। अब लास्ट में आपके लिए कुछ क्वेश्चंस जो आपके मेंस के हिसाब से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे इसका डिटेल दे दिया गया है। Question number one, what is article 223 of constitution of India? दो नंबर के लिए आपको लिखना है थर्टी वर्ड्स में। What is article 223 of constitution of India? Bharat के संविधान के तहत article 223 यानी कि 223 क्या है? तीस वर्ड्स में आपको इसका आंसर लिखना है। एक और क्वेश्चन है, write a short notes about Chhattisgarh high court. Write a short note about Chhattisgarh high court, two marks thirty word. Chhattisgarh high court के बारे में एक शॉर्ट नोट लिखना है। अब यहाँ पे आपके पॉइंट्स क्या हो सकते हैं? पहला तो ये कि इसकी स्थापना कब हुई थी, दूसरा ये कि ये कौन से क्रम का High Court है, और तीसरा ये ये कहाँ स्थित है, चौथा ये कि इसके पहले कार्यकारी chief justice कौन थे और इसके पहले स्थायी chief justice कौन थे और वर्तमान में इसके chief justice कौन है। ये जब पाँच छः पॉइंट्स आप इसमें डालेंगे तो थर्टी वर्ड्स में आपका शॉर्ट नोट छत्तीसगढ़ High Court के बारे में तैयार हो जाएगा। इसके अलावा एक और क्वेश्चन यहाँ पे कि what is an acting acting chief justice, how does is appointed. ठीक है, acting chief justice क्या होते हैं, इन्हें कैसे नियुक्त किया जाता है या इन्हें कौन नियुक्त करता है, इसका भी आंसर आपको दो मार्क्स के लिए लिखना है थर्टी वर्ड में। तो ये तीन क्वेश्चन मैंने आपके लिए तैयार किए क्योंकि article 223 अभी थोड़ा चर्चा में है, सुर्खियों में है, इसलिए यहाँ से क्वेश्चन आपका जो लॉ पोर्शन है उसमें बन सकता है और ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा ये जो आपका constitution का पोर्शन है उसके लिए भी ये क्वेश्चन आपका आ सकता है, इसलिए आपको इसको अच्छे से पढ़ना है। ये तीनों क्वेश्चन आप अच्छे तरीके से तैयार कर लीजिएगा। एक बार फिर से जिन्होंने भी टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है वो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि इस तरह के इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको टेलीग्राम में ही मिलते हैं। अगर आप वहाँ पे जुड़े रहते हैं तो मोर देन 8500 एस्पिरेंट्स वहाँ पे जुड़े हुए हैं जो लगातार आइडिया शेयर करते हैं और कंटेंट एक दूसरे से शेयर करते हैं। और जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि नोटिफिकेशन आपको डायरेक्ट मिलते रहे।
उम्मीद करता हूं कि article 223 आपको पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। हमने उल्लेख लिया है छत्तीसगढ़ High Court का, लेकिन ये पूरे देश के High Court के लिए लागू होता है, constitution ऑफ इंडिया। और इसके साथ ही आपको वो सारे फैक्ट्स भी पढ़ने हैं जो आपके one day exam के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। वो कौन-कौन से क्वेश्चन हो सकते हैं article 223 से रिलेटेड, वो मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा जो जस्टिस के रिटायरमेंट एज है उसके बारे में भी हमने बात कर ली। तो ये सारे पोर्शन आप तैयार कर लीजिएगा और जो मेंस के लिए 3 क्वेश्चंस मैंने दिए हैं उसका भी आंसर लिखने की कोशिश करिएगा, ताकि आपका ये जो एक पोर्शन है वो आर्टिकल जो है वो अच्छे तरीके से तैयार हो जाए। फिर मिलूंगा ऐसे ही किसी एक वीडियो के साथ जो आपको नॉलेज दे और आपके नॉलेज में इन्हांसमेंट करे। Thank you, जय हिंद।